दोस्तों, कल मैंने मेरे दोस्त के पास फ़ोन किया तो मेरे दोस्त बहुत जल्दी जल्दी में था और उसने कहा कि मैं आपको रीबैक कॉल करता हूँ। तो जब उसने रीबैक कॉल कहा तो मेरा दिमाग घूम गया, क्योंकि रीबैक कॉल एक अपने आप में एक सुपरफ्लुअस सेंटेंस है। आप english तो बोल रहे हो लेकिन गलत english बोल रहे हो। तो मैं आज आज ऐसी ही टेन मिस्टेक्स के बारे में जिक्र करने वाला हूँ। यदि आप english बोलने के शौकीन हैं या फिर english बोलते हो तो आप इन सेंटेंसेस को बिल्कुल करेक्ट बोलना, गलत बोलने से आपका इंप्रेशन खराब हो जाता है। तो चाहे रीबैक कॉल हो, चाहे रिटर्न बैक हो, चाहे माई सेल्फ हो, चाहे बाई वॉक हो, ऐसे ही हम टेन मिस्टेक्स के बारे में आज जिक्र करेंगे। चाहे हिंदी बोलो या english बोलो, यदि english मिला करके बोलोगे तो गलत नहीं बोलना है, अच्छे से हिंदी और english को मिला करके अच्छे से बोलना है। तो आज इस वीडियो को आप लास्ट तक देखो। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं som dahiya। आज आपका the rural fight YouTube channel पर स्वागत करता हूं। तो आज मैं बात करने वाला हूं रीबैक कॉल। तो रीबैक कॉल नहीं होता, जब भी आप किसी को कहते हो कि मैं आपको थोड़ी देर में कॉल करता हूं तो आप कह सकते हो आई कॉल यू बैक, ठीक है, I call you back. Reback call, re और बैक दोनों का एक ही मतलब होता है। री का मतलब वापस होता है और बैक का मतलब भी वापस होता है, तो दोनों को मिलाने से सुपरफ्लुअस सेंटेंस बन जाता है। यहाँ पे या तो री मत लगाओ या फिर बैक मत लगाओ, दोनों में से एक ही लगाना होता है, ठीक है। तो ये एक मिस्टेक हम daily life में करते जाते हैं। री बैक कॉल नहीं कहना कभी भी कहो तो आई कॉल यू बैक कह सकते हो। चलिए बढ़ते हैं अगले मिस्टेक की तरफ। तो अगली मिस्टेक हम करते हैं रिटर्न बैक। जैसे अब कभी भी आप जैसे पैसे का लेन देन करते हो किसी से, चाहे आप किसी से पैसे लेते हो या किसी को पैसे देते हो, यदि आप पैसे किसी से लेते हो तो आप ये कहते हो कि मैं इसको पाँच महीने बाद वापस दूंगा, और इसमें यदि आप english बना करके बोलते हो तो मैं आपको रिटर्न बैक करूंगा, फाइव मंथ्स बाद रिटर्न बैक करूंगा। रिटर्न बैक नहीं होता है मेरे दोस्त, रिटर्न बैक दोनों, रिटर्न और बैक दोनों का ही सेम मीनिंग है। तो रिटर्न, या तो आप रिटर्न कहो कि मैं आपको फाइव मंथ्स बाद रिटर्न कर दूंगा, या आप ऐसे कह सकते हो कि मैं ये आप पैसे आपको फाइव मंथ्स बाद रिटर्न कर दूंगा। रिटर्न बैक नहीं कहना है क्योंकि ये एक गलती है हमारी, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं तीसरी मिस्टेक की तरफ। तीसरी मिस्टेक जो हम करते हैं वो करते हैं माई सेल्फ। जब भी आपको किसी से इंट्रोड्यूस करवाना है, आप किसी इंटरव्यू में जाते हो या फिर किसी ऐसे मौके पर जाते हो जहां प्रोफेशनली आप कहीं पे भी जाते हो और आप अपना इंट्रोडक्शन स्टार्ट करते हो, myself Som, I am from Bhiwani, I am whatever like that, okay. So myself से जब आप स्टार्ट करते हो तो वो बहुत ही गलत गलत इंप्रेशन जाता है, क्योंकि माई सेल्फ प्रोफेशनली आप माई सेल्फ से ही स्टार्ट नहीं कर सकते हो। इसमें आप यदि प्रोफेशनली कहीं पे भी हो तो आप इसे I am सोम या फिर माय नेम इज़ सोम, इस तरह से आप अपना इंट्रोडक्शन स्टार्ट कर सकते हो। ये भी एक बहुत बड़ी गलती है। चलिए बढ़ते हैं फोर्थ मिस्टेक की तरफ। जब भी आप कभी कहीं जाते हो या कहीं आते हो तो आपसे कहीं जाते हो तो पूछते हैं कि कैसे जा रहे हो, बाई कार जा रहा हूँ, बाई बस जा रहा हूँ, ठीक है। यदि आप गांव में ही या फिर आपके घर के आसपास या आपकी कॉलोनी में कहीं नज़दीक जैसे पैदल जाते हो तो कहते हो जैसे by walk, by bus, by train, ऐसे ही इसी पैटर्न को फॉलो करते करते कह देते हो कि मैं तो बाई वॉक आया हूँ।
यदि आप कहीं पैदल जा रहे हो तो आप कहते हो मैं तो बाई वॉक जा रहा हूँ। बाई वॉक नहीं होता मेरे दोस्त, हम इसको कहते हैं ऑन फुट जा रहा हूँ, ठीक है। तो जब आप पैदल चलने की बात करो तो उसे हम कहेंगे ऑन फुट, ठीक है, कि आप पैदल चले जाओ, go on foot, got it. तो चलिए बढ़ते हैं अगले मिस्टेक की तरफ। जब भी आप कहीं शॉपिंग मॉल या कहीं पार्क वगैरह में घूमने जाते हो तो मोस्टली लोग वहाँ पे सेल्फी लेते हुए दिखते हैं और फोटोग्राफी का आजकल बहुत ट्रेंड चल रहा है। तो कई बार ऐसा होता है कि या तो चार पांच पर्सन होते हैं या पाँच छः पर्सन होते हैं, वो ऐसा चाहते हैं कि हम सभी एक फ़ोटो में इंक्लूड हो जाएं, तो वो किसी दूसरे व्यक्ति को फ़ोन देते हुए कहते हैं भैया प्लीज़ मेरी एक सेल्फी ले ले दो। तो जब आपको भी ये सिचुएशन से गुजरना पड़े या ऐसा कोई सिचुएशन आ जाए कि आप अपना फ़ोन किसी को दे करके कहते हो भैया मेरी एक सेल्फी ले दो, तो वहाँ पे ये मत कहना भैया मेरी एक सेल्फी ले दो, क्योंकि सेल्फी का मतलब क्या होता है, सेल्फी का मतलब होता है खुद से हम कोई फ़ोटो क्लिक करते हैं तो वो होती है सेल्फी। तो यदि किसी दूसरे से हम फ़ोटो क्लिक करवाएंगे तो वो अपनी सेल्फी नहीं होगी, ठीक है। तो इसलिए उसके लिए हम कहेंगे भैया एक फ़ोटो क्लिक कर दो, ठीक है, भैया एक फ़ोटो क्लिक कर दो। तो चलिए बढ़ते हैं अगले मिस्टेक की तरफ। जब आपके सामने कोई हिंदी, english, फ्रेंच, ऑस्ट्रेलियन कोई भी लैंग्वेज बोले और कोई वर्ड आपको बोले आपको समझ नहीं आता, तो आप कहते हैं रिपीट अगेन, रिपीट अगेन। तो मेरे दोस्त हम यहाँ पर गलती करते हैं, रिपीट अगेन नहीं कहना है, रिपीट अगेन। रिपीट का मतलब होता है दोबारा और अगेन का मीन्स भी दोबारा होता है। यहाँ पर भी सेंटेंस क्या होता है, सुपरफ्लुअस बन जाता है, तो इसलिए दोनों का मीनिंग खराब हो जाता है। रिपीट अगेन नहीं कहना है। जब आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई या फिर आप वो चीज़ दोबारा सुनना चाहते हो तो आप उसको कह सकते हो रिपीट, ठीक है, इसे रिपीट कर दो या repeat it please, got it. चलिए बढ़ते हैं अगले मिस्टेक की तरफ। अगले मिस्टेक, बहुत बड़ी मिस्टेक, बहुत कॉमन मिस्टेक, ठीक है। आपके कितने भाई बहन हैं, तो हम ऑलमोस्ट ये कहते हैं कि मेरा ना I have one big brother one small brother, ठीक है, या फिर I have one big sister one small sister, ठीक है। तो ब्रदर कभी भी हो वो बिग ब्रदर और स्मॉल ब्रदर नहीं होता है। Big brother big in size, size में बड़े के लिए हम बिग यूज करते हैं। यदि if you want to talk about the age, age में यदि कोई बड़ा है तो उसके लिए हम एल्डर यूज करेंगे, ठीक है। I have one elder brother one younger brother, छोटे के लिए यंगर यूज करेंगे और, और बड़े के लिए हम क्या यूज करेंगे, एल्डर यूज करेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले मिस्टेक की तरफ। अगली मिस्टेक है कजिन ब्रदर, ठीक है। अरे जब कहीं आप किसी के साथ जा रहे हो और आपसे पूछ ले कि ये कौन है, अरे ये तो मेरा कजिन ब्रदर है, ठीक है, he is my cousin brother, he is my cousin brother. और वहाँ पे आपका इंप्रेशन जमने की बजाय बहुत ख़राब हो जाता है कि he is my cousin brother. तो कजिन ब्रदर कभी नहीं कहना है। यदि आपको पता है कि ये लड़का है, ठीक है, तो वो कजिन है, ही इज़ माई कजिन. यदि वो लड़की है तो शी इज़ माई कजिन. और ही और शी दोनों प्रोनाउन क्या दिखाते हैं? He for male and she for female. यदि आप कहते हो ही इज कजिन तो ऑफिशियली या फिर ऑब्वियसली जाहिर हो रहा है कि ही है तो वो लड़का ही है, ही इज माई कजिन। और, अ, यदि आप यूज करते हो शी इज माई कजिन, तो she is my cousin, she से जाहिर हो रहा है कि वो लड़की है, तो शी इज माई कजिन। तो कजिन के आगे ब्रदर सिस्टर लगाना गलत हो जाता है, कजिन के आगे कभी भी ब्रदर सिस्टर नहीं लगाना है, ठीक है। एक मिस्टेक और इससे, अ, मिलती जुलती मिस्टेक्स मैं डिस्कस कर लेता हूँ। कई बार हम कहते हैं कि अरे आप गुड़गांव रहते हो, किसके साथ रहते हो? I stay with my real brother. आपको वहाँ पे रियल ब्रदर कहने की जरूरत नहीं है। I stay with my brother, मैं मेरे भाई के साथ रहता हूँ, ठीक है। यदि आप अपने भाई के साथ नहीं रह सकते रहते तो आप ये कह सकते हो I stay with my cousin, got it, that's, that's it, इतना काफ़ी, ठीक है। तो या तो आप ये कहिए कि I with stay with my brother, brother के साथ रहते तो वो रियल है, ऑब्वियसली समझने वाली बात है। और यदि आपका भाई नहीं है, मतलब रियल नहीं है, तो आप उसे कह सकते हो I stay with my cousin. चलिए अगले मिस्टेक की तरफ बढ़ लेते हैं। हाँ, जब आपके घर पे कोई मेहमान आता है या कोई अननोन पर्सन से आप मिलते हो तो वो कहता है भैया आपने कर क्या रखा है, तो आपका सिंपली आंसर क्या होता है, I have graduated in B com. और मोस्टली लोग ये कहते हैं, आई, मोस्टली लोग इस तरह से कहते हैं I have graduated in B tech, I have graduated in B A. तो मेरे दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ग्रेजुएशन और बी टेक, ठीक है, ये दोनों ही ग्रेजुएशन हैं, ठीक है। ग्रेजुएशन, ग्रेजुएटेड इन बी टेक, बी टेक एक ग्रेजुएशन की डिग्री है, ठीक है। बी कॉम ग्रेजुएशन की डिग्री है, बी ए ग्रेजुएशन की डिग्री है। तो यदि इस तरह से आप कहते हो तो यहाँ पे आपको बी टेक, बी कॉम, बी ए कहने की ज़रूरत नहीं है। I have graduated in commerce, I have graduated in arts, I have graduated in science, इस तरह से आप कह सकते हो। कभी भी आपको ऐसे नहीं बोलना I have graduated in B tech, got it. हाँ, या फिर कह सकते हो कि, uh, I, uh, I, I, I did my B tech, ठीक है, I did my B tech, ठीक है, I have done my B tech, इस तरह से भी आप कह सकते हो। चलिए अगले मिस्टेक की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगले मिस्टेक है जब आपसे पूछा जाता है कि आपके कितने बच्चे हैं, तो मोस्टली, अ, लोग इसका क्या रिप्लाई करते हैं कि मेरे दो बच्चे हैं, कोई कहता है एक बच्चा है, ठीक है। आजकल बहुत, अ, संतुलित फैमिली होने लगी है, बैलेंस्ड फैमिली होने लगी हैं, एक या दो बच्चे ही होते हैं, अ, रखते हैं मोस्टली। तो एक दो बच्चों वाले के लिए किस, किसी का एक ही बच्चा है तो वो कहता है कि, अ, आप मेरा एक चिल्ड्रन है, ठीक है, मेरे दो चिल्ड्रन हैं। तो यदि आप कहते हो मेरे दो चिल्ड्रन हैं या फिर कोई कहता है एक चिल्ड्रन है, तो दो चिल्ड्रन वाला तो सही है लेकिन एक चिल्ड्रन वाला गलत है। कैसे? क्योंकि चिल्ड्रन एक लैंग्वेज में, एक बोलने में इतना फैमिलियर वर्ड हो गया है, हमें पता ही नहीं चलता कि चिल्ड्रन प्लूरल है या सिंगुलर है। ऑब्वियसली मैं बताना चाहूँगा कि children is a plural noun, that is not a singular noun. हम चिल्ड्रन को सिंगुलर और प्लूरल दोनों में यूज कर देते हैं, बट दैट इज रॉन्ग, ठीक है। यदि आपके पास एक बच्चा है तो आप कह सकते हो आई हैव वन चाइल्ड या फिर मेरा एक चाइल्ड है, ठीक है। यदि आपके पास दो या दो से ज़्यादा है so that is a plural, so you can say that, uh, I have two children. Got it? I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। यदि, uh, आपको नहीं समझ में आया और आपकी कोई क्वेरी रह गई है तो आप इसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये थी आज की टेन मिस्टेक्स जो हम daily life में बहुत ज़्यादा करते हैं और आशा ही नहीं, मुझे पूरी, पूरा विश्वास है कि आपको ये सारी मिस्टेक्स आपके समझ में आई होंगी और आप इनको कवर करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। सो चलिए वीडियो को एंड करते हैं और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर करना ना भूलें और लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट का मुझे आपका इंतजार रहेगा। Thank you.